नमस्कार आज हम मुंबई इन्युवरिसिटी के कैंपस में हैं जहाँ पर मेरे साथ दो पिएजडी के स्कॉलर है जिनोंने पिएजडी के लिए अलग-अलग विशेच चुने हैं बहुजन समाज के लिए ये बहुत बड़ी बात है क्योंकि पिछले डाई से 2000 साल तक बहुजन समाज को शिक्षा से वंचित कर दिया था उन्हें किसी प्रकार के कोई शिक्षा नहीं दी गई थी लेकिन आज उसी तपके के उसी वर्ग के लोग पिएजडी तक किस पढ़ाई कर रहे हैं और हमारे साथ यही दो विद्धारती है दिपक घोड़ेस्वार और विकास शिंदे ये दो स्टूरंट है जिनोंने गलग विशे लिए है दिपक हमें बताईए कि कौन सा विशे आपका पिएजडी का है मैं दिपक घोड़ेस्वार मैं मुंबय उन्वर्सिटी में एंफिल का स्टूडेंट हूं एंफिल का रिसेर्च कॉलर हूं और मैंने अपना सब्जेक्ट जो रिलेटेट लिया हुए व उसका खतम हो जाना मतलब जैसे उदय हुआ वैसे वह खतम भी हो गए इसके इसके साथ में जो लोग थे जैसे नामदेव दसाल थे राजा डाले थे जवी पावार थे रामदा साथावले थे इन लोगों का उदय हुआ और उसके बाद एकदम से दलित पैंतर संगतना खतम ह जब गए यह क्यूं हुआ टीशा थी ओन स्टेन लोगा या उन लोगे क्या संगतन क्या थे इसके बारे में मैं रिसरच कर रहा हम उसके पैलियोर के वारे में रिसरच कर रहें जरूर जरूर उसके फ्लियर के बारे में परी सच करारी। क्या घुक्छ कहाया हूं। नाकाम नहीं सकते लेकिन जतना जल्दे से उपर आया उतना जल्दी से नीचे भी बैट गया। और लोगों पे जो अत्याचार होते थे जो गाओ impeachment you जो केड़ का óle उसके आप में संगटन का उदर हुआ था में हैंढर में सिटी में जहां-ज्रैया में पीज़ा में लोगों यह उट्छ खड़े होते ठीक समय में तो आप लिए महारा भी मे इन आगे आएगा ऐसा सोचा जा रहा था लेकिन आचानक में ऐसा हो गया कि किसी ने उसको जैसे शोच समस्के उसको नेस्टनामूद कर दिया गया हो जो एक जो तरुन नेतृत्व जो नौजवान आगे आए थे वो एकदम से शांत हो गए तो वो क्यूं शांत क्यों हो गए या उनका जो राच्किया जो स्वरूप था या जो उन्होंने शुरुआत की थी या उनका खतम हो जाना इसके उपर मैं सब रिसर्च कर रहा हूँ आप क्यों लग रहा है आपको कि ये विशे सामने आना चाहिए इसके बारे में जानकारी जो है वो लोगों को मिलनी चाहिए ऐसा क्यों लग रहा है इसलिए लग रहा है क्योंकि लोगों को इतियास मालूम होना जरूरी है अगर लोग अपना इतियास नहीं जानेंगे तो वह इतियास नहीं बना सकते हैं बाबा साब का स्टेटमेंट है तो आने वाले समय में लोग काफी अंदोलन चला रहे बड़े-बड़े अंदोलन चला रहे बड़े-बड़े संगतन चला रहे कई नाम जो आगे आ रहे जिगनेश मेवानी आ रहे चंद्रशेकर रावन आ रहे ऐसे काफी नाम है तो लोग उनके पीछे जाते हैं ऐसे ही कुछ लोग महरस्टा में भी निर्मान हुए थे उस समय में 70-80 के दसक में लोग उनके प पास कोई प्रैक्टिकली का आजेंडा था या प्लैनिंग थी यह सब मैं तलाश रहा हूं अपने रिसर्च में धून रहा हूं ताकि आने वाले समय में जो अंबेड कर अंदोलों चला रहे जो मोमेंट चला रहे वह अपने फेलियोर का ध्यान में रखके यह गलतियां हमें नहीं करनी है यह गलती हो चुकी है इस वजह से हम लोग फूट चुके है हमारा संगटन नेस्तनाबुद हो चुका है तो हमें आगे चलके और बड़े पैमाने पे मजबूत धाचा संगटनात्मक धाचा बनाना पड़ेगा तो वह अभ्यास करना भी जरूरी है तो वह सब फार में रख्के मैंने जहर्च लिया वॉएप्से yayर गैो मेरे रिसर्च का नाम है डॉ-वाभा इब्लक कर के अब वे सब्जेक्ट की उलिया क्या लग रहा है आपको कि अभी राजनीती जो है बहुजन आंदोलन या बहुजन राजनीती जो है वो बाबा साहब की राजनीती पर अमल नहीं कर रही है उससे अलग होकर वो काम कर रही है जे वीशे तो इसी बारे में है क्योंकि मैंने बाबा सा विदेश से पढ़कर आये थे तो तो भी बाबा साब को शायद लगा होगा कि आभी मैं अगर पूरे समाज के सामने जाता हो तो मुझे कोई ना नहीं कहेगा लेकिन फिर भी बाबा साब ने ऐसा ना करते हुए उन्होंने पर्टिकुलरी वो मुमेंट शुरू किया रस्ते का मुमेंट जो है जो समाज में रस्ते का मुमेंट जो बहुत जरूरी है जानकारी के लिए जैसे बहिसकरित हितकरनी सभा है माड का सत्यागरे चावदार तले का सत्यागरे कालाना मंदिर का सत्यागरे तो ये बाबा साब ने जो रस्ते के आंदोलन की लड़ाई जो है वो ब अभी मुझे लगा कि आरे बाबा साब के नाम पर बहुत सारी लोगों ने पीएश्डी कर रखे यंफिल कर रखा है मिनी रिसर्च कर रखा है इंटरनेस्टल उनके कुछ प्रबंध भी है तो मैंने सोचा कि बाबा साब की जो राज के मुमेंट है उस मुमेंट का जो अलग प हमारे नेताओं ने हमारे समाज के कुछ बड़े लेके लोगों ने इसको नजर आंदाज किया है क्योंकि बाबा साब की जो स्ट्रिक थी उन्होंने अपना ना छोड़ दिया है क्योंकि जब चप्पन में बाबा साब चले गए तो चप्पन के बाद जो समाज में जो राज समाज के लिए जो मुमेंट है वो आज के स्तिती में पूरी पूरी खतम हो चुके इसका कारण है कि उन्होंने बाबा साब को सही तरीके से नहीं पड़ा है तो मेरे रिशर्च का यह प्रॉब्लम है कि मैंने रिशर्च में दो तिन जो मुद्धी इंकलूड किये है तो उसमें पहला एक मुद्धा है कि बाबा साब का जो काम था वो अंतराष्ट्रे लेवल में सही में देश के लिए पोशक था क्या नहीं तो यह रिशर्च के बारे में जब मैं रिशर्च करूंगा तो यह बात पूरी की पूरी तहीं हो जाएगी आज के तारिक में आब देखोगे क कश्मिर का मुद्धा है वो अभी तक स्वाल नहीं हुआ है लेकिन बाबा साब ने उस ताइम में इंटरनेशनल में बहुत सारे काम किये हैं वो भी हिस्टरी आभी तक सामने नहीं आए है तो उसी हिस्टरी में का यह भी एक रिशर्च प्राब्लेम का पहलू है दूसरा प आज की थारिख में बाबा साब की मुमेंट जैसा काम करते हैं क्या। किया है और संगर्ष को सही माइने में सही करने का काम बाबा साब ने उस टाइम किया था लेकिन 56 के बाद लोगों ने मतलब जो मनुवादी लोग है उन्होंने आलग तरीके में हिस्ट्री में वो उन्हें आलग से इंक्लूड कुछ किया और लोगों का जो माइन्ड पूरा के पूरा डाइवर्ट किया है तो दूसरा मेरा रिसर्च प्राबलम है कि बाबा साब सही में लोगों को मतलब जो लोग होते है जो समाज में लोग होते है वो सची में राजकारं करते थे क्या समाज कारं करते थे ये भी बात उसमें धूरनी बहुत जरूरी है क्योंकि बाबा समाज के कौम का कैसे भला हो जाए बहुजन समाज का कैसे भला हो जाए और हर एक कौम के बारे में उन्होंने वो अपना मुवमेंट चला है मतलब उसको moment तो सहीत माइने में नहीं का जाएगा लेकिन बाबा साब ने अगर सोज समझ के उसको moment political moment का है तो यकिनन वो political moment है और उसके जो perspective है वो बाबा साब ने आगे कैसे बताए हो आमें research से हमें जानकरी मिलनी आपने कहा कि बाबा साब के बाद जो है वो बहुजन राजनीती बाबा साब जिस दिशा में ले कर जा रहे थे यह जो बाबा साब का तरीका था वो उस तरीके से उस पर अमल नहीं हुआ लेकिन मानने और कांशराम सहाब ने वो प्रयास किया और उस रास्ते से उस दिशा में वो बहुत हद तक आगे बढ़ गए थे तो BSP जो बनी कांशराम सहाब ने जो बनाई उस पर क्या आपका रिसर्च कहता है मेरा कहना मैं BSP के बारे में तो ज़्यादा बोलूँगा लेने के लिंग कांशराम सहाब के बारे में थोड़ा सा बोलूँगा कि जाने के बाद, क्यूंकि बाबा साब की पूरी मिम्मेंट के आप शालोंगे उसमें आगर निचोड लोंगे तो एक ही बात अभी तक आपने जो रिसर्च किया है उसमें आपको क्या जानकारी मिली दलित पैंथर के बारे में कि अभी तक मैंने जो रिसर्च किया है उसमें जानकारी तो यहीं मिली है कि शुरुवाती दोर में प्रैक्टिकल अगर देखा जाये तो महाराष्ट्रा में जो भारत में ज़ाती वेस्था है उसका जो विरोद उसका जो विद्रो पे विरोद किया गया वह दलित पैंथर के लोगों को प्रतापित किया जाता था पानी नहीं भरने दिया जाता था एसे कही चीजें थे जिसके वज़े से चुआ चूट फैलाई जाती थी या उसको फॉलो किया जाता था इसके विरोध में इन लोग का उद्य हुआ था अगर शुरुवती दोर में देखा जाए तो ना गए थे तो वो लोगों को जो जाती वेवस्ता के कारण जो दर्द होता था या जो उनको प्रतापित किया जाता था उसके विरोध में लोगों ने अपना संगटन ओपन किया था और उसका विरोध करने के लिए एक सब बड़े पाइमाने पे इन लोगों ने अपना संगट अत्मक धाचाय निर्मान करने का प्रयास किया था उसका नाम उन्हें ने दलित पैंथर रखा था ऐसा ही दलित पैंथर जैसे ब्लैक पैंथर जो अमेरिका में था जो ब्लैक लोगों का था उसका स्टडी करके उसी के धरती पर यहां पर महाराष्टा में दलित पैंथर ओपन शक्ति के स्वरूप में उदय पा रहे थे लेकिन आचानक यह सब शांत हो गया तो कारण लगते हैं काफी कारण है उसके पीछे कारण यह भी हो सकता है जो सुनने में आता है कि उनका आपसी वह मनस्य जो है एक दूसरे के विश्वास ना रहना यह भी अंदुरुनी कारण था कि जिसकी वज़े से दलित पैंतर में तूट फूट हो गई जरूर जरूर यह अभ्यास में जान पड़ता है उन लोगों में आ किस दीशा में जाना है क्या करना है कैसे अंदोलन चलाना है कीन चीजों को ध्यान में रखना है यह यह कॉल्डिनेशन नहीं था उन लोगों में तो इसका मैं रिसर्च कर रहा हूँ अभी बड़े पैमाने पे तो आने वाले समय में मैं वह जरूर बताओं आपको यह अपन समय उसके बाद रेड़ी हो जाएगा पिर सम्मिट कर दूँगा और जरूर मैं बताना चाहूंगा आपको जो स्टडी चल रहा हो कर रहा हो इसके बारे में आपको जरूर बताऊंगा और विकाजी आप बताए कि आपके रिसर्च में और कौन से पहलू जो है वह आपको टटोलने बाकी है या आपको ऐसा लगता है कि जो पहले आपके रिसर्च में नहीं था पहले वह उसमें नहीं था लेकिन कुछ स्टडी करने के बाद आपको ऐसा लगा कि यह भी पहलू हो स तो अलग-अलग टॉपिक जो रहते हैं उस पे आपको रिसर्च करना पड़ता है जो पाज पर्टिकलर टॉपिक होते हैं तो उस पाज पर्टिकलर टॉपिक में जो बाबा साब की पहली मुवमेंट है पहले उसको मुवमेंट को पड़ा जाएगा बाद में बाबा साब ने क पत्रका निकाले जो निउस्पेपर निकाले तो ये भी एक रिशर्च का बहुत बड़ा बाबा साब का भाग है आज की तारिक में आगर आप देखोगे कि ट्यूवी मेडा वाली जो है जो पर्टिकुलर येकी पारटी का नाम लेकर उसको लाल करने में लगे रहते हैं लेकि जो पुरा के पुरा प्रयास बाबा साब ने उस टाइम में किया तो उसको भी देखना बहुत ज़रूर आज की तारिक में क्यूंकि बाबा साब ने जो आर्टिकल 11-29 तक जो मोलिक आदिकार हमको दिये है मतलब उसमें तो बाबा साब ने मोली का दिकार क्यों दिये और कैसे दिये उसको भी टटोलना बहुत जरूर है और मैंने उसका जो किया है तो मनुस मुर्तिक के साथ किया है कि देखो पहले आप बाबा साब ने हमें मोली का दिकार दिये पहले हमें बात करने के आज़ादी नहीं थी क्यों बाबा साब ने मोलिक आधिकारों में ये बात करने के आज़ादी हमें दी आर्टिकल 19 में आप देखोगे कि आपको भाशन करने का, सभा करने का, समेलन करने का जो आधिकार है उस टाइम में ब्राह्मन लोगों ने ये अधिकार हमारे पास नहीं रखा था बहुत हजारों साल पहले ये अधिकार हमसे छीन लिया गए था लेकिन बाबा साब ने बाबा साब अगर चाहते है तो अलग कलम में इसको डाल सकते थे लेकिन बाबा साब ने इसको मोलिक आदिकारों भी क्यों डाला क्योंकि ये लोगों को समझना बहुत जरूर है लोग भाशन करते हैं तो भाशन में मनुसमृति को आलग समझाते हैं लेकिन आपको मनुसमृति को आलग समझाने की सही माइने में जरूरत नहीं है क्यूंकि आप मनुसमृति को मोलिक आदुकारों को जोड कर आगर आप स्टडी करोगे, तो सही महांए में आपको पता चले गया, कि जो बहुजनों पर अन्या हो रहा था, जो बहुजनों को हकादिकार छीन ले जा दे थे, तो उसमें बाबा साहब ने सही महांए में उनको कै टटोल आने यह अभी मैं पहले दो चार इन्वरसिटी का डाटा टटोलने वाला हूँ उसमें किस पर और ज्यादा काम किया है वो देखने वाला हूँ और वो देखने के बाद फिर मेरा अलग क्या प्रस्पेक्टिव निकलता है तो उस पे उस पे जाकर आपी ज्यादा है तो उसमें कोई दोरा नहीं है लेकिन सही माइने में बाबा साब को पढ़ना ये क्या दो साल का लगी जाएगा लेकिन देड साल हमारा भी लेट एडमिशन हुआ तो यह बहुत सारी बाती है जो इसको अभी आगे जाकर क्या होता है वो आगे देखना पड़ेगा धन्यवाद MN TV से बात करने के लिए दीपक और विकास बाबा सहाब का 40 साल का संगर्श है उसमें बाबा सहाब के अलग-अलग पहलू है बढ़ी बात है बहुजन समाज के लिए कि दलित पैंथर का उदे कैसे हुआ था उसका अस्त कैसे हो गया वो नश्ट कैसे हो गया किस ने किया क्यूं हुआ तो यह सारी बाते भी हमें जानने समझ नहीं किये बाबा सहाब एक राजनेता के तौर पर किस प्रकार से काम करते एक राजनेता के तोर पर वो चीजों को किस प्रकार से देखते हैं लोगों को कैसे समझाते हैं ये भी इस रिसर्च का एक हिस्सा है उनके तो ये बहुजन समाज के लिए बहुत बड़ी बात है कि अलग-अलग रिसर्च इस प्रकार से लोगों के सामने आएंगे और बहु और इन दोनों को MNTV की तरफ से उनकी जो आगे का जो रिसर्च है उसके लिए भी हम शुब कामने देते हैं और हमारी तरफ से अगर कोई मदद उनको होगी तो हम वो करने के लिए भी तैयार है तो यही था आज का वीडियो आप देखते रहे MNTV धन्यवाद समाच की महतपूर घटनाओं की जानकारी के लिए MNTV को सस्क्राइब करें और साथी साथ बेल आइकन को दबाए ताकि आपको हर महतपूर जानकारी मिलती रहे